Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification.
Hello friends, आपका फिर से एक बार स्वागत है aniketncert में। आज हम करेंगे जो on the basis of size of particles के बारे में। तो पहली बात, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रीवियस Lecture में मैंने आपको PDF का पासवर्ड बताया था और कुछ क्लासिफिकेशन बताई थी सॉल्यूशन की। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं अपने पेन को चेंज कर लेता हूँ और उसका साइज़ को कम कर लेता हूँ। तो मैंने इसका साइज़ कम कर लिया। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कॉपी पेन साथ में निकालिए, पढ़ेंगे आज हम होमोजीनियस सॉल्यूशन। तो होमोजीनियस सॉल्यूशन जो मैं लिख रहा हूं अभी तक, तो होमो का मतलब क्या रहता है कि होमो क्या है, सेम। होमो का मतलब रहता है सेम। अगर सेम है तो इसकी क्या रहेगी कंपोजिशन, यूनिफॉर्म रहेगी। तो ये रहते हैं आपके होमोजीनियस सॉल्यूशन। अब आप इसकी डेफिनेशन लिखना चाहते हैं तो मैं आपको अलग कलर के थ्रू बताता हूँ। तो मैं थोड़ी सी देर में कलर चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे। तो कलर चेंज करता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि दूस कोई ऐसे कंपोनेंट, दूस यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ दूस या the component, the component of mixture, mixture which have uniform composition of solution, उसे आप क्या कहेंगे, होमोजीनियस। तो मैं लिखता हूं कंपोजिशन, कंपोजिशन। तो मैं आपको यहाँ पे लिखाता हूँ कंपोजिशन। तो इसे आप होमोजीनियस बोलेंगे, कंपोजिशन ऑफ सॉल्यूशन जो अपनी प्रॉपर्टी को रिटेन नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये थे आपके होमोजीनियस। अब मैंने आपको एक बात पहले भी बताई थी बड़े ध्यान से, अगर आपने याद रखी होगी तो मैंने बताया था कि हम साइज के बारे में हमेशा बात करेंगे कि साइज ऑफ पार्टिकल्स क्या रहता है इसका। तो साइज ऑफ पार्टिकल्स इसका हमेशा हमेशा क्या रहता ही है, टेन रेज टू पावर, मैं लिख लेता हूँ अलग पेन से ही, और मैं वाइट पेन का यूज़ कर लेता हूँ, ten raise to power minus fourteen, minus fourteen to ten raise to power minus eight centimetre. तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये आपको वन मार्क्स में पूछा जा सकता है, तो इनको नोट कीजिएगा साइज ऑफ पार्टिकल्स को मैं बार बार बोलता हूँ। तो इसके एग्जाम्पल्स जो रहेंगे, शुगर रहेगा, क्योंकि इन्हें ट्रू सॉल्यूशन भी कहा जाता है, जो अपनी प्रॉपर्टीज़ को रिटी-, अ, मतलब रिटेन नहीं कर पाता है, जो मैंने आपको सॉल्यूट में भी बताया गया था। अब आपका अल्कोहल प्लस वाटर जो हमने कहाँ पढ़ा था, जहाँ पे सॉल्यूट भी लिक्विड रहता है और सॉल्वेंट भी लिक्विड रहता है।
तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको याद रखनी होती है, क्योंकि कई बार एक मार्क्स के ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो अब हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हेट्रोजीनियस सॉल्यूशन। अब हेट्रो, अब होमो मतलब सेम, तो हेट्रोजीनियस का मतलब क्या होगा, डिफरेंट। तो ये क्या रहेंगे, हेट्रोजीनियस। तो हेट्रोजीनियस रहेंगे द कंपोनेंट, लिख लेता हूँ the component of mix the mixture of the mixture mixture whose, क्या है बात करते हैं हम हमेशा किसकी, कंपोजिशन की ही बात करते हैं। कंपोजिशन क्या रहेगी इसमें, non uniform, whose composition are non uniform. तो ये आपका हेट्रोजीनियस है जिसकी कंसंट्रेशन सेम नहीं रहेगी, सॉरी कंपोजिशन डिफरेंट रहेगी, जो बार-बार अपनी कंपोजिशन को चेंज करता रहेगा। तो इसके मैंने आपको टू टाइप्स भी करवाए थे, अगर आपने ध्यान रखे होंगे जो प्रीवियस लेक्चर में। तो इसके मैं आपको डायग्राम के थ्रू बताता हूँ कि इसके कितने टाइप्स है। तो फर्स्ट है जो वो है कोलाइडल, अब आपको याद आ गया होगा जहाँ पे मैंने साइज ऑफ पार्टिकल्स की भी बात की थी। और एक आ जाता है सस्पेंशन, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस सॉल्यूशन का बोर्ड्स एग्जाम में। तो अब करेंगे हम जो इम्पोर्टेंट टॉपिक रहता है इस चैप्टर से, वो करेंगे हम मेथड्स के बारे में, methods of expression of concentration of solution, क्योंकि ये आपने क्लास प्लस वन में भी पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा है उसमें ठीक तरह से तो मैं इस टॉपिक्स में आपको बता दूंगा। तो इसके टू टाइप्स रहते हैं, फिजिकल एंड केमिकल्स के। तो इस वीडियो में अभी हम फिजिकल्स के बारे में ही बात करेंगे, तो मैं फिजिकल के ही बताऊंगा इसमें। तो इसमें जो फिजिकल का फर्स्ट रहता है वो रहता है mass percentage, mass percentage. Second रहता है आपका वॉल्यूम परसेंटेज, और थर्ड आपका रहता है मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज। इनके नाम आपने सुने होंगे, और थर्ड का नाम आपने सुना ही होगा, और फोर्थ का तो सुना ही है पार्ट पर मिलियन पीपीएम। चाहे तीनों के नहीं सुने होंगे लेकिन फोर्थ का तो आपने सुना ही होगा। तो इनको करेंगे आप, पहले करेंगे हम मास परसेंटेज के बारे में। तो मास परसेंटेज क्या होता है, पहली बात mass, M A double S mass percentage. तो मैं पहले डेफिनेशन लिख लेता हूँ, मैं एक ही डेफिनेशन लिखूंगा मास परसेंटेज, बाकी की सेम रहेगी। जैसे कि द या द अमाउंट ऑफ कितना सॉल्यूट के बारे में हम पढ़ेंगे कि कितना सॉल्यूट हमने इसमें यूज़ किया। तो ये हुआ कि the amount of the solute, पर सॉल्यूट हमेशा इसमें मास की बात आ रही है तो ग्राम में होगा, इन ग्राम परसेंटेज से समझ लीजिए प्रेजेंट, प्रेजेंट इन, मैंने इन हंड्रेड क्योंकि परसेंटेज का साइन है, hundred gram of solution, of the solution. तो ये आपकी डेफिनेशन हुई। अब देखिए ये डेफिनेशन बनी कैसे, ठीक है। ये प्रेजेंट की स्पेलिंग मैंने अभी ठीक कर ली है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको जो डिनोट करते हैं वो करते हैं W अपॉन W परसेंटेज से, क्योंकि हमने यहाँ पे मोलैरिटी का साइन भी एम होता है, इसलिए हमने मास को यूज नहीं किया है। जो आपने क्लास प्लस वन में पढ़ा हुआ है कि मोलैरिटी को कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, इसीलिए हमने इसको यूज नहीं किया है। तो ये रही आपकी मास अपॉन मास परसेंटेज, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला वो मैं बताता हूँ, W अपॉन W परसेंटेज। पहले लिखा है मैंने अमाउंट ऑफ द सॉल्यूट, तो सॉल्यूट को मैंने बताया था किससे रिप्रेजेंट करते हैं, बी से। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, डब्ल्यू बी, क्योंकि वहां पे बताया था मैंने कि सॉल्यूट को रिप्रेजेंट बी से, सॉल्वेंट को ए से। अब लिखा हुआ है hundred gram of the solution. अब आपको पता है सॉल्यूशन के टू टाइप्स रहते हैं, एक सॉल्वेंट एक सॉल्यूट। तो पहले लिखूंगा W A solvent plus W B. अब परसेंटेज की वजह से यहाँ पे मेरे को हंड्रेड लगाना पड़ेगा, हंड्रेड इन ग्राम। तो ये आपका बन गया मास परसेंटेज। तो ये इंपॉर्टेंट रहता है। अब कुछ ऐसी चीजें बताऊंगा मैं आपको जो आपको याद रखनी होगी इस टॉपिक्स में। पॉइंट टू रिमेंबर, आप इसको याद रख सकते हैं। तो उसको स्टार्ट करते हैं, मैं लिख लेता हूं पॉइंट टू रिमेंबर, इनको आपने केवल ध्यान ही रखना है। अब देखिए मैंने आपको जब बताया है, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ पॉइंट टू रिमेंबर। अब फर्स्ट बता देता हूँ, मैंने आपको जब बताया कि हमने W को किससे डिनोट किया, मास से, ठीक है, और कैपिटल M को किससे किया, मोलर मास भी बोलते हैं कैपिटल M को, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, मोलर मास। और क्या बोलते हैं कैपिटल M को, एक मोलैरिटी भी बोलते हैं इसको, मोलैलिटी, मोलैलिटी सॉरी मोलैरिटी भी बोलते हैं इसको। तो कैपिटल एम क्या रहता है, तो एक मिनट यहाँ पे गलती होगी थोड़ी सी, यहाँ पे मैंने मोलैरिटी लिख लिया, यहाँ पे मोलैलिटी होगा, मोलैलिटी। तो कैपिटल एम को जो डिनोट करते हैं वो करते हैं मोलैरिटी से। अब और उसके बाद आएगा एन, कैपिटल एन आएगा। कैपिटल एन को तो आपको पता होगा नॉर्मेलिटी। नॉर्मेलिटी के बाद हम जिसकी बात करेंगे वो स्मॉल एस की है। तो जो स्मॉल एस है मैं लिख लेता हूँ, स्मॉल एस को हम रिप्रेजेंट करेंगे स्ट्रेंथ से, इस बात का ध्यान रखिएगा जो इस टॉपिक में आपको याद रखनी होगी, स्ट्रेंथ से। और जो आपका कैपिटल एस है उसको आप सॉल्युबिलिटी से याद रखेंगे। तो ये आपको रिमेम्बर रखने होंगे, कितने हैं ये मैं लिख लेता हूँ, one two three four five six seven, seven इनको आपको याद रखना होगा।
ठीक है, अब करेंगे वॉल्यूम परसेंटेज। यहाँ पे मैं डेफिनेशन नहीं लिखूंगा, यहाँ पे मैं सीधे फार्मूला से ही आपको बताऊंगा। देखिए वॉल्यूम परसेंटेज का सिंबल जो डिनोट करने का तरीका तो वो होता है वी अपॉन वी परसेंटेज से। तो वहां पे अमाउंट ऑफ सॉल्यूट की बात आती है, यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट की बात आएगी, तो V B volume of solution की बात आएगी यहाँ पे किन एम एल में, तो V A plus V B, क्योंकि सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट। तो यहाँ पे आपका ये बन गया वॉल्यूम परसेंटेज। अब मास अपॉन मास परसेंटेज क्या होता है, सॉरी यहाँ पे गलती हो गई फिर से मेरी, मास को हम किससे डिनोट करते हैं, डब्ल्यू से। तो मैं इसको एक बार इरेज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम जो लिखेंगे डब्ल्यू बाय डब्ल्यू परसेंटेज को किससे डिनोट करते हैं, इसको करते हैं W B upon W A plus W B, because amount of solute present in 100 gram of the solution. तो इसको इक्वेशन 1 डाल लीजिए आप, वॉल्यूम परसेंटेज को इक्वेशन 1 और ये इक्वेशन 2, क्योंकि अब मैं जो आपको करवाने जा रहा हूं वो करवाऊंगा मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज, तो वो यहां से ही निकलेगा, इसको मास परसेंटेज बोलेंगे हम, करेंगे उसको। तो अब करेंगे हम मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज। तो उसको करने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताऊंगा कि मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज है, समझिए कि मास को डिवाइड किया गया है वॉल्यूम से। तो ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इक्वेशन 2 डाला हुआ था मास का नंबर, तो मैं लिख लेता हूँ equation 2 divided by equation 1। तो इस इक्वेशन को मैं डिवाइड करूंगा। अब मैं क्या लिखूंगा, डब्ल्यू, जल्दी जल्दी से लिख लेता हूँ, W upon W percentage upon किसका, वॉल्यूम का परसेंटेज इज इक्वल टू, अब आपको पता होना चाहिए W A W B sorry W A plus W B and upon में लिखेंगे आप वी वी, क्योंकि वॉल्यूम क्या है, V B upon V A plus V B. इनकी अगर परसेंटेज की बात हो तो 100 इनमें होता था, लेकिन इस मास वॉल्यूम परसेंटेज एक अलग है तो हमें अलग से 100 लगाना होगा। कई बार यहाँ से मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं 100 कहाँ से आया, तो ये 100 से 100 को काट लिया, अब हमने रीअरेंजमेंट कर ली, तो 100 का ध्यान जरूर रखिएगा। तो नेक्स्ट पेज में मैंने जैसे ही रीअरेंजमेंट की, तो जैसे कि अब मैं फिर से W by W percentage upon volume upon volume percentage, तो यहाँ पे मैं रीअरेंजमेंट करूंगा जब, तब यहाँ पे लिखूंगा मैं डब्ल्यू बी, क्योंकि mass of the solute upon solution of volume upon V B into W A plus W B into 100। But आपने पढ़ा होगा मोल फ्रैक्शन में, मोल फ्रैक्शन में आपने पढ़ा होगा कि मोल फ्रैक्शन में पढ़ा होगा आपने, मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको डब्ल्यू अपॉन डब्ल्यू, यहाँ पे वी परसेंटेज, इसको, इसको आप मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज से डिनोट करेंगे। तो अब मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा मोल फ्रैक्शन का कंसेप्ट, वहां पे आपने पढ़ा हुआ था Mole fraction of one component plus mole fraction of other component is equal to one, वही हम इन दोनों पे अप्लाई कर लेंगे। बट आपको यहाँ पे इसलिए यूज करना पड़ता है कि जो वॉल्यूम है वो आपको एमएल में लेना पड़ता है। ये वीबी है, ये सॉल्यूट नहीं है, ये सॉल्यूशन है, क्योंकि इसकी जो मोल फ्रैक्शन है मास की जो वन होगी, जिसके कारण इसने इसको क्या बना दिया, सॉल्यूशन बना दिया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, वीबी को कंसिडरेशन करेंगे वीएस सॉल्यूशन में, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज। अब यहाँ पे जो मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज है उसकी जो आपको डेफिनेशन है वो क्या रहेगी कि जो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है, पहले आएगा the amount of solute in gram, क्योंकि पहले ऊपर आ रहा था W A, present in hundred M L of volume of solution, ये आपको याद रखना होगा, सॉल्यूशन लगेगा, ठीक है, ये डेफिनेशन यहाँ पे रहेगी, ठीक है। तो इसका मैं फॉर्मूला बताता हूँ, W upon V percentage is equal to W B into hundred upon V volume in case of millilitre, millilitre में आप लेंगे इसको। तो चलिए अब नेक्स्ट करते हैं और इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है जो हम करने वाले हैं पीपीएम, जिसे आप जानते ही होंगे, पार्ट पर मिलियन। बिल्कुल सेम है, लेकिन वहां पे हंड्रेड हंड्रेड होता था, हंड्रेड होता था मास परसेंटेज की जगह, वहां पे ten raise to power six लग जाएगा। तो वैसा ही है बिल्कुल सिमिलर, लेकिन हंड्रेड की जगह क्या लग जाएगा, ten raise to power six लग जाएगा। मैं एक बार फिर से इरेज कर लेता हूँ क्योंकि तरीके से मैंने नहीं लिखा। तो यहाँ पे W A plus W B into ten raise to power six रहेगा। इस बात का ध्यान रखिए, वैसे ही वॉल्यूम परसेंटेज का है, V B upon V A plus V B into ten raise to power six. अब मास अपॉन वॉल्यूम परसेंटेज का भी वही सिस्टम रहेगा, W upon V percentage is equal to V B upon V in case of M L into ten raise to power six. बस एक ही डिफरेंस है, वहां पे हंड्रेड था, यहाँ पे ten raise to power six लग गया। तो इसकी जो डेफिनेशन है वो मैं आपको बता ही देता हूँ कि इसकी डेफिनेशन आपने किस टाइप से लिखनी है। तो इसकी डेफिनेशन रहती है कि द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, पहले तो सॉल्यूट आएगा इन ग्राम, हर केस में सॉल्यूट ही है W B W in gram, present in ten raise to power ten raise to power six of solution, लेकिन वॉल्यूम मत लिखना इसमें, ओनली सॉल्यूशन ही लिखना है। तो वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होते हुए, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, लेकिन जो नेक्स्ट पार्ट होगा वो इन्हीं के बेस्ड रहेगा, लेकिन उसमें हम करेंगे न्यूमेरिकल्स। तो अलविदा दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।